Discretization, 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 ये तीन ऐसे लफ्ज़ हैं जो एक ही हैं, जो प्रोनाउंस करने में बहुत मुश्किल है। I know that आप भी प्रोनाउंस करने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आती होगी आपको भी, लेकिन ऑन the other side ये एक ऐसा काम है जैसे हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर फीचर्स को इनकोड किया, यानी कि हमने कैटेगोरिकल फीचर्स को इनकोड करके न्यूमेरिक इंटीजर्स में हमने कन्वर्ट किया था, ऐसा ही है। अब ये discretization क्या होती है इसको चेक करते हैं और इसको समझते हैं कि ये क्या करता है। ये बेसिकली आपके जो कॉन्टिन्यूस वेरिएबल्स हैं ना उनको कन्वर्ट करेगा, but we have to jump into the details और हम इसको पढ़ते हैं कि ये दोनों कैसे एक दूसरे के साथ साथ मिलते हैं और ये एक data preprocessing का क्यों एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। ठीक है, डेटा डिस्क्रीटाइ, फिर मैं भूल गया, डेटा discretization, बल्कि डेस नहीं है, discretization, data discretization. Discrete numbers क्या होते हैं आपको भी पता है, इंटीजर्स जो होते हैं उनको डिस्क्रीट नंबर बोला जाता है। ठीक है, अब ये प्रोसेस क्या है, अगर मैं इसकी डेफिनेशंस जो है वो उठा के यहाँ पे रखूँ then it would be easier for us to understand कि ये है क्या। अगर आप गौर करें जी, यहाँ पे गोरा क्या कहता है उसको पढ़ते हैं पहले, फिर हम अपनी बातों पे आते हैं। Data discretization is a pre processing technique used to transform continuous, पहला लफ्ज, और numerical data into discrete categories और बिन्स। ठीक है, आपके पिछले लेक्चर में क्वेश्चन आ रहे थे कि बिनिंग क्या होगी, फलां चीज़ क्या होगी, अब उसको पढ़ते हैं। जब आपका कैटेगोरिकल डेटा था, आपने उसको न्यूमेरिक में किया, तो इसको हमने बोला, क्या बोला था हमने, इनकोडिंग, इनकोडिंग। अब हमारे पास डेटा न्यूमेरिक है लेकिन कॉन्टिन्यूस न्यूमेरिक है या दूसरा न्यूमेरिक है, कॉन्टिन्यूस, कॉन्टिन्यूस डेटा है जो हमारे पास काफ़ी बड़ा डेटा है जिसके हिस्टोग्राम बनाते आए हैं हम। ठीक है, इसको हमने डिस्क्रीट कैटेगरीज के अंदर लेके आना है, कैटेगरीज और बिन्स के अंदर लेके आना है। ठीक है, फिर ये तरीकाकार जो है कैटेगरीज या बिन्स के अंदर लाने वाला, इस तरीक़ेकार को हम discretization बोलते हैं, discretization. ठीक है, this process can be particularly useful for machine learning algorithm that handle categorical data more effectively than continuous data. तो आपको मैंने पिछले में बताया कि कुछ ऐसे एल्गोरिथम हैं जो कैटेगरी की बजाय न्यूमेरिक डेटा को हैंडल करते हैं, अब कुछ ऐसे हैं जो न्यूमेरिक की बजाय कैटेगोरिकल को भी प्रेफर करते हैं, तो वहाँ पे हम बिनिंग करते हैं। ठीक है, या हम discretization बोलते हैं इसको। It can also help to improve model interpretability and handle outliers more robustly. Say for example, आपका एक डेटा है और वो है एज का डेटा। बजाय इसके कि आप स्पेसिफिक डेट को, एज को बताएं, आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं तीन से चार ग्रुप्स में। फॉर एग्जांपल चिल्ड्रंस, आप उसको कह सकते हैं टीनेजर्स, आप कह सकते हैं यंग, आप कह सकते हैं ओल्ड। तो ये हमारे पास जो कैटेगरीज हैं ये हमें एक अच्छा आइडिया दे देती हैं अबाउट एन एज, बजाय इसके कि आप लिखें तीस साल, इकतीस साल, उनतीस इशारिया नौ साल, बारह इशारिया तीन साल या तेरह साल, something like this. So this can be converted like this, और हम इसको भी रिटेन करेंगे। ये प्रोसेस होता है जनाब discretization का, और इसके लिए जो लाइब्रेरी ज़्यादातर यूज़ होती हैं वो आपकी पांडास भी यूज़ होती है, आपकी साइकिट लर्न भी यूज़ होती है, और आपके पास डिफरेंट और भी, अ, डिफरेंट टाइप की लाइब्रेरीज जो हैं आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो ये हमारा discretization होता है, इसको बिनिंग भी बोल देते हैं अक्सर औकात, और हम बिनिंग के थ्रू भी इसको यूटिलाइज करते हैं। अब discretization के लिए हम बेसिकली, अ, चलते हैं अपने एल्गोरिथम के ऊपर और python के अंदर इसको समझते हैं कि ये किस तरीके से हमारी हेल्प कर सकती है। Let's see, मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने ले आता हूँ एंड here we go. मैं यहाँ पे इनकोडिंग के बाद एक और ज़ीरो एट डिस्क्री नो discretization, मुश्किल है लफ्ज़ मेरे लिए मुश्किल हो जाते हैं अक्सर औकात, क्योंकि या तो प्योर इंग्लिश में पढ़ाना हो फिर भी कोई मसला नहीं है, बट उर्दू में पढ़ाना थोड़ा सा मसला कर देते हैं, राइट जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब हम क्या करते हैं, data discretization <coughs> उसकी ex-, मैंने डेफिनेशन लिख दी। अब हमने क्या करना है, लाइब्रेरीज इंपोर्ट करके इसको हम रन करके देखते हैं कि किस तरीके से ये रन होगा। कोडिंग को ज़रा गौर से देखिएगा। मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ सीबॉर्न एज एस एन एस, क्योंकि ये चाहिए फ़िलहाल के लिए, बल्कि पांडास भी कर लेते हैं, पांडास एज पी डी, ये हमने दो कर ली, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, from S K learn dot preprocessing import, हमारे पास के बिन्स डिस्क्रीटाइजर, डिस्क्रीटाइजर भी है, ठीक है। तो हमने ये यहाँ से इंपोर्ट कर लिया डिस्क्रीटाइजर, राइट। तो ये एस के लर्न के अंदर ही मौजूद है। हमने लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया, इंपोर्ट करने के बाद हम टाइटैनिक का डेटा लेके आते हैं, D F is equal to S N S dot load underscore data set, और इसके अंदर टाइटैनिक का डेटा लेके आते हैं और डी एफ डॉट हेड। ये मैं टाइटैनिक बार बार इस वजह से दिखा रहा हूँ क्योंकि हमने कॉन्सेप्ट समझना है फॉर नाउ। कॉन्सेप्ट हमें समझ आ गया तो चीज़ें आसान हो जाएंगी। सबसे पहला तो हमने मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट करना है, ठीक है। तो मैं यहीं पे मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर लेता हूँ, इम्प्यूट मिसिंग वैल्यूज़। रीज़न यह है कि अगर मिसिंग वैल्यूज़ होंगी कॉन्टीन्यूस वेरिएबल्स में, यानी कि एज और फेयर कॉन्टीन्यूस है, तो उसको हम कैसे देखेंगे, उसको इस वजह से हम इम्प्यूट कर लेते हैं। सो, आपको भी पता है कि मिसिंग वैल्यूज़ इम्प्यूट करने के लिए आप दो या दो से ज़्यादा तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियन के साथ करता हूँ मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट, और मेरे से अगर आप अभी ये पूछेंगे कि ये कैसे किया आपने, तो आपने पिछले लेक्चर जो हैं वो नहीं देखे, तो पहले वो जाके देखें ताकि आपका तरीकाकार जो है वो ठीक हो जाए। तो मैंने यहाँ पे जनाब मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर लिया, राइट। अब हम करते हैं एज की discretization, एज discretization, ठीक है। एज को डिस्क्रीटाइज करते हैं यूजिंग के मीन्स, नहीं के मीन्स नहीं हमने करना, हमने डिस्क्रीटाइज कर दिया, ठीक है। और हमारे पास जो के बिन्स डिस्क्रीटाइजर है उसके बेस पे कर लिया। अगर आप गौर करें हमारे पास के बिन्स डिस्क्रीटाइजर हमने बताया, ठीक है, और इसके अंदर पांच बिन्स बनाई, यानी कि जो हमारा डेटा है ना उसको हमने पांच बिन्स के अंदर कन्वर्ट कर दिया, पांच बिन्स बना ली। पांच बिन्स कैसे बनती हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। इनकोड करना है हमने ऑर्डिनल वेरिएबल की बेस पे भी आप कर सकते हैं, ना भी करना हो इनकोड तो आपकी अपनी मर्जी। स्ट्रेटजी कौन सी है, यूनिफॉर्म, यानी कि यूनिफॉर्म इन तीन चीज़ों को रखा जाए। अगर आपको इसके पैरामीटर्स की नहीं समझ आ रही तो यहाँ पे क्लिक करने से आपके पास पूरा फंक्शन ओपन हो जाएगा, क्लास है बल्कि ये के बिन्स डिस्क्रीटाइजर की, और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इस क्लास के अंदर इनकोड भी है, one hot, one hot dense है, ऑर्डिनल है, जो भी आपने यूज़ करना है, यूनिफॉर्म, क्वांटाइल, के मीन्स। तो आप के मीन्स के थ्रू भी कर सकते हैं, क्वांटाइल और यूनिफॉर्म के थ्रू भी। हम हमारे पास जो इस वक्त यूनिफॉर्म है, जो डिफ़ॉल्ट है वो इस तरीके से आ रही होती है, बट you can change. तो ये हमारे पास कुछ डिफरेंट चीज़ें हैं। मैंने यहाँ पे इस तरीके से एज का डिस्क्रीटाइजर हमने बना लिया, एज अंडरस्कोर इसको हम बोल देते हैं डिस्क्रीटाइजर, <coughs> ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ ताकि आपको नज़र आए। एज का डिस्क्रीटाइजर बना लिया। अब हम क्या करते हैं, टाइटैनिक के डेटा के अंदर इसको ऐड कर देते हैं, यानी कि एज की बिन, डी एफ एज की बिन हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। हमने क्या किया, बिन्स बनाने के बाद वो जो डिस्क्रीटाइजर था एज के ऊपर फिट करके एक नया कॉलम बना दिया। अब आपको ये कैसे पता चलेगा, अगर मैं डी एफ डॉट हेड करूँ, ये मेरे पास बिफोर के कॉलम है सारे, ठीक है, ये सारे बिफोर के कॉलम है, और यहाँ पे डी एफ डॉट हेड करने के बाद इस चीज़ को चलाने के बाद ये सारे आपके वही कॉलम है, लेकिन यहाँ पे चेक करें बिन्स बन गई हैं, एज की बिन्स बन गई हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने एज की बिन्स बनाई हैं ऑर्डिनल बेस पे और पांच बिन्स बनाई हैं। अब आपको नज़र नहीं आ रही पांच बिन्स, इसी वजह से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कैसे बनती हैं बिन्स। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ऊपर वाले सारे सेल रन करता हूँ, यहाँ पे एक हिस्टोग्राम बनाता हूँ, S N S dot hist plot और D F H K D E true करके। ये हमारा एज का प्लॉट था, ठीक है, बिफोर। अब हम सेम प्लॉट बनाएंगे इसको रन किया मैंने, रन करने के बाद यहाँ पे दोबारा से ये वही प्लॉट बना, लेकिन मज़ा कहाँ पे है, age, uh, sorry hue is equal to D F के अंदर जो एज बिन्स हैं, let's see, didn't but the following variable can not be assigned with white format hue. Let's see कि क्या मसला है यहाँ पे, just a minute, df comma just a minute, ये हमारे पास एज की बिन्स हैं, ठीक है, 0 1 2 3 4, ये पांच बिन्स हमारे पास आ गई एज की। But I want to colour that, wait a minute, तरीका तो ਲੱਭ ਹੀ ਲਵਾਂਗੇ इंशाल्लाह। Hue is equal to यहाँ पे एज की बिन K D E true, yes like that. K D E को बंद करते हैं। अब चेक कीजिएगा हमने क्या किया, अब आपको कलर नज़र आ रहे हैं, ये जो मैंने पांच बिन्स बनाई हैं 0 1 2 3 4, ये ऑटोमेटिकली इसने डेटा को हिस्सों में डिवाइड कर दिया, यूनिफॉर्म हिस्सों में। तो डेटा की जितनी फ्रीक्वेंसी थी उस फ्रीक्वेंसी की बेस पे इसने पांच हिस्से बना दिए, ठीक है, फ्रीक्वेंसी प्लस आपकी एज का गैप और बाकी चीज़ें। आपको नज़र नहीं आ रहा होगा क्योंकि मैंने पांच बिन्स रखी थी। मैं यहाँ पे दो बिन्स करता हूँ, इसको रन करते हैं जी और इसको रन करते हैं। अब समझ आ रही है, ये डेटा ऑटोमेटिकली दो बिन्स के अंदर कन्वर्ट हो गया। हमने सिर्फ नंबर देने हैं। के बिन डिस्क्रीटाइजर का यही मतलब है कि आप सिर्फ नंबर दें, मैं खुद ब खुद उसको ये दो स्ट्रेटजीज की बेस पे डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे तीन नंबर देता हूँ तो देखिएगा डेटा ऑटोमेटिकली तीन हिस्सों में डिवाइड हो गया। I didn't do anything. और ये यूनिफॉर्म हिस्से हैं, uniform based on the data set, ordinal uniform है। आप अगर इनको चेंज करते जाएंगे, यानी कि यूनिफॉर्म से क्वांटाइल कर दें अगर, ये आपके पास डेटा ट्रांसफॉर्म हो गया, ये जनाब आपके क्वांटाइल तीन हिस्से बन गए, ठीक है, यानी कि लेफ्ट राइट और क्वांटाइल तीन बराबर के हिस्सों में डेटा डिवाइड हो गया एग्जैक्टली फ्रीक्वेंसी की बेस पे। और आप चेक करें कि आपको अच्छा खासा नज़र आ रहा है। अगर मैं इसकी दो बिन्स बनाऊंगा तो ये मुझे क्या बताएगा, you can actually have a look, check करें, ये बिल्कुल बराबर बराबर जिसको बोलते हैं ना, वो उसके दो हिस्से बन गए हैं, बराबर के दो हिस्से, ठीक है। अगर आप इसी को क्वांटाइल की बजाय यूनिफॉर्म में डिवाइड करें, यूनिफॉर्म नहीं फॉर्म, तो आपके पास कुछ इस तरीके से हिस्से बनेंगे। नाउ यू कैन सी कि ये लेफ्ट वाला ज़्यादा हिस्सा और ये राइट वाला डिफरेंट। तो ये कैटेगरीज हैं और हर एक स्ट्रेटजी की बेस पे आपके डेटा बन रहा है। इस तरीके से आप के बिन डिस्क्रीटाइजर को यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट बिन्स को बना के, और आपकी बिन्स यहाँ पे नंबर ऑफ बिन्स आपने डिसाइड करने हैं, ऑटोमेटिकली यूनिफॉर्म्स बनानी है, के मीन्स की बेस पे बनानी है या किसी भी बेस पे बनानी है, इट विल वर्क फाइन, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कैटेगरीज और भी डाल सकता हूँ, अगर आप गौर करें तो क्वांटाइल, के मीन्स और यूनिफॉर्म तीन चीज़ें हैं। मैं यहाँ पे के मीन्स डालता हूँ, ये वही क्लस्टरिंग की टाइप है, के मीन्स क्लस्टरिंग जो मैंने आपको पहले बताई थी। It's a machine learning algorithm और उसकी बेस पे ये आपके पांच हिस्से बन गए, zero one two three four five. अगर मैं इसको दो में कन्वर्ट करूं देन इट्स मोर अपीलिंग। जनाब ये लें, आपका डेटा दो बराबर के हिस्सों में डिवाइड हो गया के मीन्स की बेस पे, ठीक है, यानी कि दो क्लस्टर्स में डिवाइड हो गया। अब ये के बिन डिस्क्रिटाइजर क्या कर रहा है, आपके क्लस्टर्स बना रहा है बेस्ड ऑन डिफरेंट स्ट्रेटजीज, ठीक है। तीन कर लें, चार कर लें, पांच कर लें, और यहाँ पे आप स्ट्रेटजी अपनी चेंज कर सकते हैं। And this is how it it will work, right. अब अगर आप यहाँ पे चेक करें कि मैं इस फंक्शन पे, सॉरी इस क्लास पे आता हूँ और यहाँ पे अगर आप चेक करें, मैं कोई भी इनकोडिंग टाइप यहाँ पे नहीं देता तो आपके पास डिफ़ॉल्ट जो है वो ऑटोमेटिकली ये वन हॉट इनकोडिंग चलेगी, ठीक है। सो डिफ़ॉल्ट आपके पास पहले से होती है, अगर आप ना देंगे, सिर्फ बिन्स दे दें यहाँ पे, तब भी आपका डेटा बिन के अंदर कन्वर्ट होना ज़रूरी है। लेट मी सी कि ये क्यों नहीं हो रहा। के बिन डिस्क्रिटाइजर सबसे पहले ऊपर वाले चलाते हैं, यूज़ ओके, इनकोडिंग ज़रूरी है। सो लाइन टू में मसला है, yes we need to give this argument I think, जो यस इनकोडिंग का आर्गूमेंट देना ज़रूरी है क्योंकि आपका डेटा जो है वो इनकोड होके फिर आपके पास आएगा एंड देन डिफरेंट जो उसकी स्ट्रेटजीज हैं वो चलेंगी। बाय द वे जब आप आहिस्ता आहिस्ता Machine Learning के अंदर और भी आगे मेरे साथ जाते रहेंगे तो आपको ये और भी समझ आ जाएगा। So this was a simple example of binning, right, जो आपने के बिन डिस्क्रिटाइजर को यूज़ करके बना ली। And there are many other examples as well जो आप यूज़ कर सकते हैं for converting your data into different bins. जैसे मैं यहाँ पे आपको एक और दिखाता हूँ, pandas method for manual binning. आप पांडास के थ्रू मैनुअल बिनिंग भी कर सकते हैं, जो हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर भी की थी। हम क्या करते हैं, एज की बिन टू बनाते हैं, ठीक है, पी डी डॉट कट लिखते हैं, डी एफ एज यानी कि एज को हमने कट करना है, तीन बिन्स में लेबल ज़ीरो वन टू कर दो, और यहाँ पे हम देखते हैं कि जी कैसे कट करता है वो। बल्कि मैं यहाँ पे इसका प्लॉट ही बनाता हूँ सीधा, बजाय इसके कि हम इसको देखने से फिर दोबारा बनाना पड़े तो एक्स पे हम ए जी बिन टू ह्यू में कर देते हैं, लेट्स सी। तो ये जनाब आपका पांडास के अंदर भी बिनिंग हो गई, ठीक है। पांडास क्या करता है, डेटा को डिफरेंट तीन हिस्सों में इसने डिवाइड कर दिया। आप मैनुअल कट भी लगा सकते हैं। मैनुअल बिनिंग कैसे कर सकते हैं, आप सिंपली बता दें कि इतने से इतनी एज का ये वाला लेबल होगा, इतनी से इतनी एज का ये वाला लेबल होगा। You can do that one as well. For example मैं यहाँ पे define the bins, for example मैं यहाँ पे बिन्स कर देता हूँ कि मेरे पास जो एज है ज़ीरो से बीस साल के जो लोग हैं वो यहाँ पे आएंगे, बल्कि ज़ीरो से अठारह, बल्कि नहीं ज़ीरो से दस कर लें, दस से अठारह, अठारह से तीस, तीस से पचास और पचास से अस्सी, ठीक है। ये मेरे पास एक दो तीन चार पाँच बिन्स बन गई, ठीक है। पांच बिन्स के बाद हमने क्या करना होता है, लेबल्स भी बताने होते हैं <coughs> और इन बिन्स को यूज़ करना होता है। से फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे कोई लेबल नहीं बताते तो ये ऑटोमेटिकली इसके लेबल बन जाएंगे and then you can actually do that. और ये फेयर नहीं है बाय the way, ये एज की बिन्स है, एज की बिन्स है, ठीक है। अगर आप चाहें तो इनके लेबल्स भी दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लेबल्स दे देता हूँ और अगर आप गौर करें तो हमने खुद बता दिया child, teenager, young adult, adult and elder. So एक दो तीन चार पाँच, लेकिन यहाँ पे छः नंबर होंगे। रीज़न क्या है, ज़ीरो से दस, दस से अठारह, अठारह से तीस, तीस से पचास, पचास से अस्सी। तो हमें रेंजेस बतानी है, इस वजह से हमारे नंबर वहाँ पे ज़्यादा होंगे। तो इस तरीके से हमारे पास लेबल्स आ गए, बिन्स आ गए and at the end you can see the plot like this. तो आपकी ये मैनुअल बिनिंग है। चाइल्ड जो है ब्लू वाले हो गए, टीनेजर आपके ये वाले हो गए, यंग अडल्ट आपके ग्रीन वाले हो गए, अडल्ट्स आपके कुछ इस तरीके से हो गए and elders are this one. तो आपकी रेंजेस क्या हैं, ये मैनुअली आपने बिनिंग करके यहाँ पे अपनी रेंजेस जो हैं वो डिफाइन कर ली हैं। और ये कोड आपको अवेलेबल हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट, मैं इसे ऑनलाइन फैच कर दूंगा and then this code भी अवेलेबल। बिनिंग या discretization आपको समझ आ गई होगी किस तरीके से ज़रूरी है और ये हमारे प्रोसेस को और भी तेज़ कैसे करती है। You now you know. और, अ, इन चीज़ों को इंशाल्लाह यूज़ करके हम डाटा को प्री प्रोसेस करेंगे और मशीन लर्निंग एल्गोरिथम की तरफ चलेंगे।